Hello students, welcome to your own YouTube channel Tsunami science. आज हम पढ़ने वाले हैं संयोजन अभिक्रिया यानी combination reaction के बारे में। फर्स्ट हम combination reaction को रफली पढ़ते हैं। कोई भी रिएक्शन जो होती है उसको हम इस टाइप से लिखते हैं, A plus B is goes to C. इस रिएक्शन में एरो के लेफ्ट में जो भी होता है इनको तो हम बोलते हैं रिएक्टेंट यानी क्रियाकारक, और इस एरो के राइट साइड में जो भी लिखा हुआ होता है उनको हम बोलते हैं प्रोडक्ट यानी कि उत्पाद। combination reaction के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं। फर्स्ट है कि जो रिएक्शन है उसमें रिएक्टेंट जो हैं वो दो या दो से ज़्यादा होने चाहिए, दो या दो से ज़्यादा होने चाहिए रिएक्टेंट जो हैं। दूसरी ज़रूरी शर्त है उसके लिए कि जो रिएक्टेंट है, दूसरी है जो रिएक्टेंट है उन दोनों के बीच में जोड़ का निशान होना चाहिए यानी उनका एडिशन होना चाहिए। और थर्ड उनके लिए आवश्यक शर्त है कि जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है वो प्रोडक्ट सिंगल प्रोडक्ट होना चाहिए, प्रोडक्ट सिंगल होना चाहिए। ये तीन आवश्यक शर्त होती हैं combination reaction के लिए या संयोजन अभिक्रिया के लिए। ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, मतलब अभिकारक दो या दो से ज़्यादा होने चाहिए। ये एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं यानी सिंगल प्रोडक्ट को फॉर्म करते हैं और इस रिएक्शन को संयोजन अभिक्रिया कहा जाता है। इसका अन्य नाम योगात्मक अभिक्रिया भी है। Reaction in which a single product is formed from two or more reactants is known as combination reaction. It is also known as addition reaction. First ये कि संयोजन अभिक्रिया को योगात्मक अभिक्रिया क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो हमारे पास रिएक्टेंट होते हैं उन रिएक्टेंट्स का योग होता है, इसलिए इसे योगात्मक अभिक्रिया कहा जाता है। हमारे पास जो रिएक्टेंट्स होते हैं उनका ऐड होता है, इसलिए इसे एडिशन रिएक्शन कहा जाता है। एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। इसका एग्जाम्पल है कार्बन का दहन। इस अभिक्रिया में कार्बन और ऑक्सीजन दो रिएक्टेंट हैं जो कि एक दूसरे से जुड़ रहे हैं, एक दूसरे के साथ इनका एडिशन हो रहा है और सिंगल प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है, इसलिए ये रिएक्शन combination reaction का टाइप है। सेकेंड example ये जल का बनना, मतलब फॉर्मेशन ऑफ एच टू ओ। इसमें एच टू और ओ टू मिलकर, मतलब एच टू और ओ टू दो रिएक्टेंट्स हैं हमारे पास, इन दोनों का एडिशन हो रहा है और एडिशन होने के बाद एक सिंगल प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है, इसलिए ये भी एक combination reaction है। सो स्टूडेंट्स, आज हमने combination reaction को समझा। Thank you for watching this video and अगर आपको इसी भी टाइप की और भी वीडियोस चाहिए तो आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं। Thank you.